तो हेलो दोस्तों जैसा कि आप यहां पर देख पर है कक्षा बारवी का हिंदी विसाय का पेपर आज की वीडियो हम लेकर आए हैं पूरा पेपर आपको इसी वीडियो मिलेगा अभी जो है मैं दो वीडियो बना चुका हूं इसी पेपर के ठीक है बिल्कुल रियल पेपर की अगर आपने उन प्रश्णों की वीडियो नहीं देखिए तो आप स्यनल पर जाकर जो है जैनल पर जाकर जो है देख सकते हैं अप चैनल पर जाकर देख सकते हैं चलिए तो हम बिना देरिका वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं आपका कक्षा बार भी कल सुबह 9 बजे जो आपको पेपर मिलेगा ठीक है हिंदी विसे का वो पेपर हम अभी देखते हैं विल्कुल 100% रियल पेपर तो देख लिए यहाँ पर आपका जो सीरियल नमबर लिखा हुआ है सेट आप क魚 लिजिए हम जो है प्रैश्न करमांक अगला देख लेती है ठीक है तो इसलोन बरेंगा प्रश्ण करमांग 3 है अग सभी परचने inmer नमबर बता चुकीं ठीक है तो आप जो है चैनल पर जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं ठीक है इसके बाद ये प्रेश्णिक्रमांग चाहा है ठीक है ये प्रेश्णिक्रमांग चाहा है और इसके बाद ये प्रेश्णिक्रमांग 5 है ठीक है ये प्रेश्णिक्रमांग 5 सत्या सत्य कत्हन लिखिए ठीक इसके बाद हम देख लेते हैं आठवा प्रेशन तो देख लीजिए दोस्तों ये आपका आठवा प्रेशन हो जाएगा ये आठवी प्रेशन का अथवा वाला प्रेशन हो जाएगा ठीक है इसके बाद ये प्रेशन करमांग 9 हो जाएगा ये 9 वी का अथवा वाला हो जाएग देख लिए लिए इन सभी प्रशन कol फिल वी Thrones में बता जुके हैं यिगे तो आप चेनल पर जाकर उन वीडियोगों को देख सकते हैं ठीक है अब हम बात करेंगे प्रश्न माग सोला से तो रहिक तो देखते हम प्रश्निकरमांग सूला है, हरिवनसराय बच्चन अथवा रगुवीर सहाय का काव्यगत परीचाय निमने लिखे तो विंदूओं की आधर पर आपको लिखना है, तीन नम्मर का प्रश्ने है, हरिवनसराय बच्चन या फिर रगुवीर सहाय का जो आपको आधार पर आपको लिखना आए ठीक है धरम विर्भारती अथ्वा हजारी प्रसाद दुवेदी का साहित्यक परीचा निमने लिखेत विंदुगों के आधार पर लिखिए तीन नम्मर का यह प्रश्ण हो जाएगा ठीक है और सभी प्रश्णों के जो प्रश्ण करमांग सोला है प्रश्ण करमांग सोला से लेकर प्रश्ण करमांग तेज तक सभी प्रश्णों के उत्तर आपको इसी वीडियो में बताए जाएंगे तो वीडियो को आपको लाश्ट तक देखना है वीडियो पर आपको बने रहना है और हम जो सभी प्रश्णों के उत्तर आपको बतान आ है या फिल आपको जहें स्तंद्थ रदी छीवीं स्तारीजी इसके बाद प्रश्ण करमान्क को नहीं सा जाता है तो यह व्हुजी आम यह पते तो पध्यांस को ध्यान पड़कर नीचे दिए गए ढिए प्रशनों के आपको उत्तर लिखने हैं ठीके तीन अमर्परिशन है आपको इस पद्धियांस कूप पढ़ लेना यक्छे यह और नीचे दीएगा इन प्रेशनों के यह चार नमबर का प्रश्ण है तो देख लिए इसका इसका अधवाला प्रश्ण है इसके बाद हम प्रश्ण कर पॉस्ट करके स्क्रीन्सट ले लिए और अभी जो है हम इन सभी प्रश्णों के उत्तर बताएंगे आपको ठीक है तो वीडियो पर बने रहिए ठीक है और वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ठीक है इसके बाद हम प्रश्ण क्रमांग को 22 देख लेते ह पर अपने मित्र को बधाई पत्र आपको लिखना है तो देख लिजिए ये हो जाए आपका पूरा पीपर आपका प्रिश्णों के उत्तर ने इसके बाद भवपक्षय देखेंगे तो यह बंसीरा इंगी प्राराइबच्चन की प्रारंब कविताओं में विशेश कर मधुशाला में अर्थ विस्तार पाता है ठीक है कलापक्ष में हरीवन्स राय बच्चन जी का देख लिजी आप यह होजएगा खलापक्ष ठीक है इसके बाद जो कलापक्ष ठीक है और इसके बाद यह इनका साहित्य में इस्थान है तो ये देख लीजी साहिटमें इस्थान इसके बाद प्रश्निक्रमांग 17 ओरसकते हैं यह वीडियो को पर इंको कर सकते हैं टिक और इसके बाद जोएं का साहित में इस्थान इसके बदर प्रेशन करमांग अठागा वत्तर रहें तो देख लीजी यह जो प्रेशन खरेंगां तो देख लिजी स्क्रिंट सब्सक्राइब यारे पर सकते हैं और ये इनसाइव को याद कर लीजा और इंशाइब अबरत करने के बाद कल न के आपका दोग हिंदी नो बजी आप मिलेगा ठीक है नो बजे नो बजे कल्थ छेया फरवरी के दिन ठीक है तो आंगे के जो है प्रशनों के उत्तर देख लिए तो देख लिए तो इसके जो है व्यंद सभी प्रेश्नों के उत्तर यह hoor तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है जीडियो को लाइक कर देना है इसके बाद प्रश्venue निगा बाईस हो जाएगा जिसमें आपको पत्र लिखना था ठीक है तो देख लिजी यह हो जाएगा पत्र आपको इस प्रकार से लिखना है ठीक है तो देखломी है पूरा प्रश्न सभी फ्रश्रों के इसी वेडियो में आपको मिल गई है तो आप सब तो देख लिए आगे आपको अथवाला प्रस्सु का अथवाला प्रस्सू ने यह जिसकी जब तर इस समय आपको तर लिखना था, यह अपने मित्र को जिसमें जो cry वह परिंचा में प्रिथम सरेणी से उत्रीन हुआ है ठीक है तो देख लीजिए इसको जो आपको इस प्रकार से लिखना है ठीक है इसके बाद प्रेशनिकरमांग तेशा जाता है जिसमें जो है आपको निबंध लिखना था ठीक है तो देख लीजिए विद्यार्थी और अनुशाशन जो की अपको निबंध दिया है तो आप इस पर याद कलने साइजी भी है और आपको जल्दी भी याद हो जाएगा ठीक है तो इसमें पांच रूप लिखा आपको लिखनी है ठीक है इसके बाद सबी सबसे पहली प्रस्तावना फिर अनुसासन का आसा फिर अनुसासन के आपको प्र पूरा रियल पेपर हमने आपको बता दिया है और सभी प्रेशनों के क्या बता दिया है उत्तर सभी प्रेशनों के उत्तर बता दिया है पूरी रात आपके पास है तो आपको क्या कर लेना है इस वीडियो को डावलूड कर लेना है सभी प्रेशनों को नूट कर लेना है पूर